हालो फ्रेंट्स नवस्कार एंड वेलकम टू शमाधान साथ हो उमेद करते हैं कि आप जब अच्छे होंगे और प्रिपिटेशन आपका अच्छे तरीके से चल रहा होगा और जैसा के बीपेसी के दुवारा आड़ सेटिफिक का एक्जाम अभी चल रहा है बर्थमान में तो जैसा कि हमने जिस पेपर वन को डिसकस किया और बिसकरी साथ ही हम लोग यहां पे जो स्क्षिन आइन बीपेसी होने वाला है यह आगे जो बीपेसी में बैठेंगे उन सब के लिए यहां पे कैसे जो पैटर्न में बदलाव किया गया है उसके हिसाब से अपने देखेंगे जिस टू का पीपर और जिस वन में भी अपने देखा कि इस बार शॉट कोशन्स पूछे गया है तो पहला प्रसन यहां पर चलेंगे जो आठ नंबर के यहां पर है और वन का यह है यह तो देखेंगे इसमें भारत में गत्यात्मक धर्म प्रक्षिता को अलोश को मान सकता है और अपने अस्तर से अपने धर्म के लिए पचार पचार कर सकता है जिसके लिए कोई डुक टुक नहीं होता है तो इसी को यहां पर बिसलिशित करते हुए आपको लिखना है और अगरा जो कुस्टन से देखेंगे तो भारत में छेत्री राजनती अपनी भू इसको यहां पे ब्याख्या करते हुए अपना दिखाना है कैसे कि राजनती प्रवावित होती है अगला यहां पर देखेंगे जो अगला क्वेस्टन से तो भारत के संविधान में सक्रात्म और अर्थिक लोकतंत्र के एक चार्टर के रुप में है उदारन सहीत ब्याख्या यहां पर देख सकते हैं भारत के प्रिथक किया गया है जो अभी अधिकार है चाहे हो नियाई पालिका हो या विधाईका हो तो यहां पर अपना तो उसी को यहां पर निया ही प्लिका का जो शट करता है है अगला जे नवर मैं पिछले दस्कों में अपनी राज़िनितिक संस्कृति में शुधार देखा है अभर हो मैंँ बात करूं तो सेमंगे में इसी पडत विकास हो, शोसाल रिफर्म सुआ हो, तो इसके बारे में आपको थोड़ा डिटेल्स में देखना चाहिए, आगे आपको कोश्चन इसी प्रकार से मिलना वाला है, तो इसके बारे में ये कोश्चन लिखना था, अब इसमें देखते हैं, जो अगला कोश्चन है, दो नमर कोश था तो यहां पर देखेंगे तो यह अगला कोसन जो और नहीं पर चैट्रियए परिश्दों के अंतर अंतरगात देश में राष्टियेशित की सरोपरिता परतिश्टित है भारत में छेत्रियए परिश्दों की परिखिति आलोसनात्मक दृष्टि से परिख्षन किजिए और जो इसमें दूसरा कोचन है यानि दो में से कोई एक लिखना है आपको तो जो चेटरी परिशन है उसके बारे में आपको विशतार से हैं लिखना है क्योंकि अर्थिस नमर का यह है और यह वो नहीं लिखेंगे तो यहां पर जो दुसरा कोचन है जाती भारती राजनती में एक भूमका निभाती है दसकों में इसके कामकाज में बदलाव आया है आप पिछले कई दसकों में इसकी बदलती भूमका को कैसे देखते हैं क्या विकास जाती के चर्गतर को कमजूर करता है अपने कारण दीजिए तो यहां चांगा, इस लिए तु दिखाना है और जो विखास है, विखास का इसे आप दिखाएगे, जैसे की एजुकेशन बढ़ रहा है तो जाती के परवब धरी कम हो रहा है, यहां पे दिखाना है आपको तो यह भी लिख सकते हैं questions और जो तीन का यह है section 1 का ही यहां पर देखेंगे तो यह है भारत के चुनाव कराने में महत्पूर्ण निम्कान भाई है दसकोंप से चुनाव को स्वतंतर और निस्पक्ष बिनाने में इसका भूरिमका का अलचनात्मक परिक्षां कीजिए बिहार में station पूर्व और station उप के बाद चुनाव किसंद्चालम के संदर में अपने उत्थर के कारण दीजिए यह लोगतं को मजबूत करने में कैसा विदान देता है तो यहां पर no doubt भारत में जो चुनाव आयूफ है निस्पक्ष तरीके से चुनाव कराता है तो इसके संदर में आपको अलशुनात्मुक परिक्षन करना है तो यहां पे और खासकर कि बिहार के संदर में आपको दिखाना है जैसे सेसन पूर्प चुना होते हैं या सेसन बात चुना होते हैं उसके बारे में यहां पर कैसे इस पक्ष तरीके से चुना होता है यह एक्स्प्लेइन करना है यह थरी एक्समार्क्स का है अगर वो नहीं ल जैसे कि यह सरवच सदन होता है उसको भारत में बोला जाता है तो यहां पर इसकी जो सक्तिया है उसके बारे में बताईए और जो दूतिय सदन है उसके रूप में कैसे अपने भूंका निभाता है इसके बारे में भी यहां पर आपको explain करना है यह भी 38 marks का है अब बढ़ते है section 1 complete होता है यहां पर हमारा अब चलते है section 2 के तरफ तो section 2 यहां पर देखेंगे हम लोग तो यहां पर section 2 के तरफ हम जैसे बढ़ते हैं तो यहां पर short questions again feel आ गये हैं तो इसमें चार का यह पहला question है राष्टिय लोजिस्टिक नीती 2022 परधान मंत्री गति सक्ति युजना के स और यहां पर जो बी नमर question से तो बी नमर question है यह अटल innovation mission कि इस प्रकार पूरे भारत में नमाचार और उधम सिल्टा को बढ़ावा दे रहा है बैख्या किजिए mentor India अटल innovation centers और अटल new India challenge कैसे अटल innovation mission की विभिन पहलो पर संचिप में चार्जा किजिए तो अटल mission आपने यह current topic अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको इसके संदर्म में अच्छे से जनकारी होगा अगला question है यहां पर तो बिहार में नगरी करण के इस्तर प्रचाशा कीजिए राज्य में नगरी करण के निम्न अस्तर से समंधित कम से कम दूख कारणों की बैख्या कीजिए और यहां पर राज्य में नगरी करण को प्रहवाद देने के लिए बिहार सरकार दूरा हाली में किया गए कदम उठाए गए हैं जो उसको बैख्या कीजिए तो यहां पर बिहार में बिसकली जो नगरी करण किया जा रहा है अर्बनाइजेशन हो रहा है तो उसके संदर्म म पाद बढ़न आए यहां पर दो रिजन्स बताने है कि कि किस अधार पर बढ़ रहे हैं नगले करन और भीःष तकारन ने इसके संदर में क्या कदम उठाया है उसको यहां पर आपको एक्जांपर्स क्रूब में दिखाना है जो जो उजनाय हाल फिलाल में या इसके पाले भी लंच की रही बिहार सरकागत्वरा अगला कोश्चन जो बढ़ेंगे इसमें साथ नमर का जो कोश्चन से यह है हिंद माहाशागर द्वी धुरूबिय गती क्या है इसका वर्ष दोसर बाइस में भारत में मानसुन की अधिनिमेत्त से क्या समंद है व्यक्या किजिए इस अनिम सहली डिजिटल विभाजन की ब्यापकता और प्रभाव चर्जा किजिए इसमें कम करने के लिए सरकार दोर उठाए कदमों का परिक्षण किजिए तो जैसा कि भारत में डिजिटल करन पे जादे यहां पर जोड़ दिया जा रहा है और इसी किसलान में आपको जो ग्राइम कदम उठाए गए हैं जो युजनाय चलाए गए हैं तो जैसे डिजिटल भारत में सर्ण हो गया तो इसके तहट आप लोग को यहां पर एक्स्प्लेइन करना है अंसर को अब बढ़ते हैं हम लोग अगले कोशन के तरफ और अगला पोशन इसमें लॉंग कोशन आता है तो भविष्य में भारत के 22 वैपार संबंदों को बढ़ाने के लिए कुछ उपाया सुझा है तो यहां पे 2022 में भारत के जो बैपार संबंद है जैसे कि अभी हमारा अभी हमारा अमेरिकाकसान ट्रेड सबसे अधिक चल रहा है गलोबाल अस्तर पे और वहां पे ट्रेड डेफ इसमें यह हैं फरवरी 2022 में भारतिय दूर संचार बिनियामक प्राधिकरन द्वारा जारी रिपोर्ट के अंसार दिसंबर 2021 के अंत में अखिल भारतिय और सत यहां पे 85.9% के मुकाबले बिहारत सिवाच्षेत्र में 53.7 एक टेली घनत्व है इस स्थितिक करणों को इंगित कीजिए इसका क्या प्रभाव है इस्थिति में सुधार के लिए उठाय जा सकने वाले कदमों की जांस कीजिए तो यह आप कॉरेंट टपिक है यह भी इसको आप लोग देख लिए होंगे अगला जो इसमें छे नमर कोश्चन है इसमें दो कोश्चन से दोनों में इसको यह एक करना है लॉंग कोशन है नेली अर्थविस्ता की पहचान राष्ट्य विकास के 10 मुख्य आयों में से एक के रुप में की जाती है उप्यूक्त कत्रूने का लोग में अर्थविस्ता के लिए इस घनत महतों पर चार्चा कीजिए और नेली अर्थविस्ता की बढ़ावा है और इसके जो दोरा सरकार दोरा कदम जो उठाए गए हैं वो क्या परियाप्त हैं अगर आप सुझाव देना चाहते हैं उसमें सुझाव भी दे सकते हैं अच्छे तरीके से उसके लेंग करना है या इसके अलावे आप देखेंगे यहां पर तो जो इसमें अगला कोशन ह सब्सकों लिख सकते हैं इसी का अथोवा में कच्छे माल के अधार पर बिहार को वन अधारित उद्योगों क्रिशी अधारित उद्योगों और खानी अधारित उद्योगों में विवाजित कीजिए उन उद्योगों की अवस्तितिक उदर साने वाले स्वक्ष रखा चित्र सब्सक्राइब करना है तो अब चलते हैं हम लोग सेक्षन थार्ड के तरफ और से स्वाट कोशन से पहला कोशन है भारती परिप्रिक्ष में तक्निकी प्रदोगी की का सवधिसी करन से आप क्या समझते हैं तो बिसिकली यहां पर भारत में जो अब टेक्नोलोजी की चेत्र में भारत भी आके बढ़ रहा है और खाफी भारत सकाक दूरा जिसे की मेकिन इंडिया के सिंदर में आपने लोग बता सकते हैं इसके लावे जिसे अहाल फिला में नाविक इंडिया का अपना जो इन्वेशन नेविगेशन एप उसको लंच किया गया था और भी जैसे सेटलाइट्स के छेतर में आप वाड़ी जेस्ट में इंडिया का दम रख रहा है और पूरी वर्ड का ज उज्जा का इसकरम का बिस्तार क्यूं आपको सव्ध्हानिया भी लिखए तो यहांपे आपको explain करना है कि जुश्ण करना है जीत करना वोती है इसके अधान के अगला जो इसमें question है आपका यह है internet और internet में अंतर लिखिए बेख है कि यह कि किस प्रका internet और internet ने में रिजिमन को बदल दिया है सबसे पहले यहां पर आपको तो अंतर समझना होगा कि internet और internet क्या है और internet की बात करें साथ ही तो internet होता है global अस्तर पे network जिसके माद हम साब देश देश की जनकरिया एक दूश्रे से साजा कर सकते हैं देख सकते हैं तो यह तो इसको बलाया था इंटरनेट और जो इंटरनेट होता है यह केवल जिसको अथुराइज किया जगा वही देख सकता है एक्जांपल के देखेंगे कोई बड़ा फॉर्म ह या कोई ministry है जैसे कि Indian Army का अपना जो पोर्टल है उसको जो अथराइज है वह ही उसको खोल सकते हैं उपन कर सकते हैं और उसकी data को कोई दुसरा नहीं देख सकता है तो वो होती है internet जैसे कि कोई company अपना communicate करने के लिए या यहां पर कोई defense sector है वो अपना communicate करने के लिए करमचार इस प्रकास जीमन को जैसे कि अब दिखादना इसमें digital करन से कितना असान हो गया है चाहब बैंकिंग छेत्र में हो आर्थिक छेत्र में हो क्रिसी छेत्र में हो सभी छेत्रों में internet काफी बदला बला दिया है इसको आप असानी सिहां पर explain कर सकते हैं अगर को भी पढ़ते हो अगला जो इसमें question है यह साथ नमर का यहां पर है तो यहां पर बताना है आपको स्वास्त छेत्र में नाइनों प्रदोगी की बुदिन का परचर्शक कीजिए और वीभिन नोगव के गुपचार में इसको उप्योंकिस प्रकास किया जाता है उदारन सहीद लिखना आपको तो इसको अब लोग लिख लिए जीगा और अगला हम लोग जल्दी जल्दी question देख लेते हैं काफी लोग वीडियो हो जाएगा तो आठ नमर जो इसमें लोग question का वीडियो है तो यहां पर देखेंगे संगड़क एम संचार प्रदोगी के छेत्र में परगति के साथ आम ज है या डेटा चोरी के लिए उसी किसंदर में आपको किस प्रकास भारत प्रदावित है और इसके रोक थाम के लिए भारत ने क्या कदम उठा है यह सब एक्स्प्लेन करना है या जो दूसरा question है यहां पर आपका एक तरफ परतेक परिवार को पीने योगे जल की उपलवता क दूसरे तो बढ़ती अबादी करन जल की कौमी को ध्यान में रखते हुए जल से नक्षन में भारत सकार प्रकास ला लिए साथ ही केंद्रिय सकार के उद्रियों की पूरती है तो बिहार आपनाया गए बैग्यानी काम तक्निकी विकास की बेशना कीजिए तो जैसे कि हाल फ दिखा सकते हैं और भी जो भी हार सरकाय के दोरा नल्जल योजना है उसके संदर में अब कैसे डेवलप्मेंट किया गया उसको यहां पर एक्स्प्लेंट कर देना है तो यहां पर पूरा कोशन को हमनों एक्स्प्लेंट कर लिए हैं और आप लोग चैनल से जूड़ जूड दन्यवाद